हेलो फ्रेंड्स, पिंग IT में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको चैनल से जुड़े हुए अपडेट समय पर मिलते रहें। तो दोस्तों, आज मैं आपको सिखाऊंगा कि अगर आप Windows 10 में Password भूल जाते हैं तो किस तरीके से आप वापस लॉगिन कर सकते हैं Password Reset करने के बाद। तो जैसे मैं यहाँ पे Password भूल चुका हूँ, तो अब हम Password को रीसेट करेंगे, ठीक है। तो रीसेट करने के लिए सबसे पहले आपको आपके डेस्कटॉप या लैपटॉप पे शिफ्ट की को प्रेस करके रखना है और पावर के बटन को प्रेस करके रिस्टार्ट पे क्लिक कीजिए। आपको शिफ्ट की को प्रेस करके रखना है जब तक ब्लू स्क्रीन वाला विंडो ओपन नहीं होता है, ठीक है। तो दोस्तों, अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मुझे ऑप्शन शो हो रहे हैं। इसके बाद आपको शिफ्ट की को रिलीज़ कर देना है, ठीक है। अब क्लिक कीजिए ट्रबल शूटिंग पे। तो ट्रबल शूट में जाने के बाद हम Password को रीसेट करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस दिख रहे हैं, रीसेट दिस PC और एडवांस्ड ऑप्शंस। आपको रीसेट दिस PC पे क्लिक करना है। यहाँ पे भी आपसे दो ऑप्शन पूछ रहे हैं, रिमूव एवरीथिंग और कीप माय फाइल्स। ओके, तो आपको क्लिक करना है रिमूव एवरीथिंग पे। तो मेक श्योर जब आप रिमूव एवरीथिंग पे क्लिक करोगे तो आपके सिस्टम पे जो भी एप्लीकेशन वगैरह इंस्टॉल्ड है वो अनइंस्टॉल हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि हम Password को रीसेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे भी आपसे दो ऑप्शन पूछ रहे हैं PC को रीसेट करने के लिए, जस्ट रिमूव माय फाइल्स और फुली क्लीन द ड्राइव। तो हम सेलेक्ट करेंगे जस्ट रिमूव माय फाइल्स, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि रीसेट PC के लिए आप वहाँ पे आपको तीन ऑप्शन शो हो रहे हैं। जैसे ही PC आपका रीसेट हो जाएगा तो सारे चेंजेस अप्लाई हो जाएंगे, ठीक है। तो आपका PC इस तरीके से रीसेट होगा। रीसेट होने के लिए दोस्तों थोड़ा सा समय लगेगा, ठीक है। इट डिपेंड्स कि आपके सिस्टम का परफॉर्मेंस किस तरीके से चलता है, ओके। तो इस तरीके से आप आपके PC का अगर Windows 10 में Password भूल चुके हो तो आप वापस रीसेट कर सकते हो, ओके। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को, और अगर आपका कोई भी क्वेरी है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए ताकि मैं उसका रिप्लाई दे सकूं। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।